तो दोस्तों आपने कभी ना कभी Android Rooting का नाम तो सुना ही होगा तो अगर आपने इसे सुना है तो आपके दिमाग में एक question रहता होगा कि आखिरकार ये Rooting होता क्या है और Rooting के फाइदे या नुकसान क्या होते है तो Hello Guys, मेरा नाम है Prior Anjan Chandel, आप देखरें Technological Doc तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Android Rooting होता क्या है और Rooting के फाइदे क्या है और Rooting के नुकसान क्या है तो अगर आपको इन सब के बारे में जानना है तो आपको हमारा वीडियो अन तक देखना पड़ेगा तो चलिए बीना समय गवाए हम अपने वीडियो को यहाँ पर शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे कि आखिर का Rooting होता क्या है तो Rooting मतलब आप अपने स्मार्टफोन अपने Android स्मार्टफोन को एक special power provide कर रहे है जैसे Rooting का मतलब होता है जड़ वैसे ही Rooting का मतलब होता है आपके Android की जड़ अपने Android की जड़ तक पहुंच रहे है और control आप अपने हाथों में ले रहे है तो Actually Rooting भी यही होता है आप यहाँ पर अपने Android स्मार्टफोन है फिर Android डिवाइस से जितने भी है आपके पास उसको root करने के बाद उसका जो software है उसका जो control है वो आप अपने हाथों में ले रहे तो अब यहाँ पर हम बात करें कि आखिरकार Rooting के फाइदे क्या है तो सबसे पहला main फाइदा यहाँ पर यह है कि आप इसमें special application को run कर सकते हैं जो कि आप routing के बाद ही कर सकते हैं जैसे कि Greenify, titanium backup, ROM manager आप इस टाइप के application को यहाँ पर use कर सकते हैं उसके बाद main फाइदा इसका ये है कि आप यहाँ पर custom URL को install कर सकते हैं उसके बाद आप यहाँ पर अपने मतलब phone के storage को बढ़ा सकते हैं तो यह तीन फाइदे में आपको बताए अब हम यहाँ पर थोड़ा बात करें कि इसके disadvantage क्या है इसके नुक्सान क्या है तो सबसे पहला इसका disadvantage है आपके phone की warranty को ये खतम कर सकता है मान लिजे आपका phone एक warranty period में चल रहा है दो साल या फिर एक साल फिर देर साल का तो ये उसको खतम कर देगा उस phone का आपका बिलकुल warranty कुछ नहीं रहेगा उसके बाद और एक इसका नुक्षान है जो कि रहता है आपके phone को ये damage कर सकता है अगर आपने अपने smartphone को route कर लिया तो उसके बाद आपका phone कभी भी खराब हो सकता है और खराब होने के बाद इसका कोई मतलब life नहीं है इसके बाद ये और नहीं बनेगा तो हमने यहाँ पर बात किया कि इसका मतलब आखिर का routing होता क्या है routing के advantage क्या है और routing के disadvantage क्या है तो I hope कईसा आपको समझ में आ गया हो कि आखिर का routing क्या है और मैं आपको prefer करूँगा कि आप अपने smartphone को route बिल्कुली ना करे हुकी routing करने से आपको यहाँ पर बहुत सारे और भी disadvantage देखने को मिल सकते हैं जो कि मैं आपको और एक मतलब इंट्रेस्टिंग वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं आपको पुरा इसका लिश्ट दिखाऊंगा advantage और disadvantage का तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही फिर मिलेंगे हम और एक informative वीडियो के साथ तब तक के लिए हमारे चैनल पर बने रही है हमारे चैनल पर अगर नए है सब्सक्राइब कीजे और आप बेल आइकोन को दबा जेए को कि हम ऐसे ही technology से related अपने वीडियो ले के आते रहते हैं अपने चैनल पर तो आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे हम और एक informative वीडियो के साथ